देर राज से हो रही बरसाथ ने किसानों को मायूस कर दिया किसानों ने कहा ये मुसलाधार बरसाथ अब किसानों के लिए आफ़द बनती दिख रही है आपको उता दें कि इस समय गेहूं की फसल खेतों में खड़ी है जो जादा पानी बरदास्ट नहीं कर सकती अगर पानी ज्यादा हुआ तो गेहों फीली पढ़ने के साथ खत्म होना शुरू हो जाएगा वहीं पिछले वर्स करोना के कारण जहां पूरा बेश्व मंदी के तरफ जा रहा था उसी बक्त किसानों के इस पीले सोने यानि गेहों की फसल ने भारत की अर्थ विवसा को संभाला था लगातार बरसाथ जहां किसानों की गेहों की फसल को खराब करेगी वहीं आने वाले समय में पसूँ के लिए सुखे चारे का भी अभाव रहेगा हम ने इंतजाम किया था दबारा से उपर से फिर बारिश होगी उपर से फसली करन का बुरा आलो रख है कंके आँ वो पूरी खराब हो रखी है अब की बार में तो जो है जो गेहों का साधन है ना बहुत बुरी आलत में हो गाईगा बे मौस में बार्ष है जी पहला ता एक साड अधना के लए ना ने खेतिक नूना देवेचे कसाना दा बुरा हाल कारता दिल्ली बैठे रहे जी जे दिल्ली तो आये यां ता होन पर मात्मा साथा साथ नी दे रहे आ देखो बार्ष दे पिछला बुरा हाल है जी जे आके हो पाणीपररा भी साथ को जे दिल्लाके आटोश दिल्ल की अधना बुरा हाल है कि फसलान देवेच पानी प्रहया प्रवा पया है ना कोई घोधी कोई देख, औरी हो रही है ते पर शुना दा चारा है वही बेकार है वांग गया झाहिए पहडा बुरा हाल ही तूडेजेडी व क셔야 को फोई भार पनाने हैं यह टकुरम गालार कहा ही जीदिव मिदार ड्च पाली यह झाला तु जाया तेया पाली हर考 दक्रेत कर्चक्षा we यह लेने है तो लेना चला केक कटा मिल देजी